Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे palak paneer और जिस तरीके से हमने palak paneer बनाया ना, आप अगर उस तरीके से एक बार बना लिए ना तो बार बार बनाना चाहेंगे, बिना झंझट के, बिना कोई ताम झाम के। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारे किचन गार्डन में बहुत ही ताज़ी ताज़ी पालक थी, तो आज हमने सोचा कि आपको नए तरीके से फटाफट palak paneer बनाने का तरीका बता दें। तो चलिए आज हम बताते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन की घंटी उसे प्रेस करना ना भूलिएगा। तो देखिए यहाँ पर ये अगर आपके पास हरा लहसुन है ना तो आप हरा लहसुन लीजिए, या आप लहसुन की कलियां आठ दस छील सकते हैं। और हरा धनिया देखिए हमने लिया है और ये हरा मिर्च लिया है। आप तकरीबन आप सभी हरा हरा चीज़ ले लीजिए, अगर नहीं है तो आप कली वाला लहसुन लीजिएगा। तो इसको हम सारे ग्राइंडर जार में हम डाल देंगे। तो देखिए इसको भी हम डाल देते हैं और ये हरा वाला लहसुन भी हम इसमें डाल देंगे। और जो हमने पालक है ना, ना इसको, इसको जो है आपको उबालना नहीं है, सिर्फ गर्म पानी कीजिए, उसमें डालिए और उसको धो करके आप रख लीजिए अच्छी तरीके से देख करके। और इसके बाद ऐसे कट करके बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर दीजिए, जिसे पीसने में आपको कोई दिक्कत ना आए। तो इसको हम पूरा ऐसे कट करके पूरा ग्राइंडर जार में भर लेते हैं। जितने हमारे ये सब सामग्री है ना, जितने हमने आपको बताए हैं, लहसुन, धनिया, पालक, हरी मिर्च, सब हम इसमें ग्राइंडर में जार में डाल करके और इसको हम पीस लेंगे। और देखिए इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे जिससे कि पीसने में आसानी हो। तो आप जो है इसको डाल करके पानी को जो है आधा, हमने आधा कप पानी इसमें यूज किया है। आप देखते रहिएगा, अगर आपको कम लगे तो आप और भी डाल सकते हैं। तो इसको हम पीस लेते हैं। तो देखिए हमारा ये पीस करके एकदम फ्रेंड तैयार है। इतना बारीक हमने पीस लिया है और इसका हरापन बहुत ही अच्छा आता है। देखिए न उबालना एक झंझट है, न आपको पालक को पकाने की ज़रूरत है। और आप देखिए जो भी आपके पास जितना भी पनीर हो उसको स्लाइसों में आप कट कर लीजिए। तो इसको हमने कट कर लिया है। देखिए आप कोई भी शेप देना चाहें आप उतना बड़ा शेप दे सकते हैं। तो आप जितने बड़े क्यूब आप लेना चाहें आप उतने बड़े क्यूब ले सकते हैं, बना सकते हैं पनीर के। तो अब हमारा ये पनीर का देखिए इतना बड़ा बड़ा साइज जो हमने कट किया है। और इस तरीके से आप कट कर लीजिए। कट करने के बाद अब चलिए हम रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बनाना। तो हमने कढ़ाई को गैस पे रख दिया गर्म होने के लिए। अब इसमें हमने सरसों का ऑयल डाला है। आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हो आप उसे यूज कर सकते हैं। हम हमेशा सब्जी जो है सरसों के ऑयल में ही बनाते हैं। तो देखिए ये हमने ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम मसाले इसके देखिए, लाल मिर्च है और लौंग है चार से पाँच, दालचीनी है आठ दस, काली मिर्च है, जीरा है, तेज़पत्ता है, दो हरी इलायची है। ये हरी इलायची को आप खोल लीजिएगा क्योंकि देखिए पालक पनीर में स्ट्रॉन्ग फ्लेवर देने के लिए तो आपको जो है तड़का आपको इतना डालना चाहिए जिससे कि ये लगे कि आपने होटल Dhaba Style में अगर बना रहे हो तो आपको वो फ्लेवर सब्जी में चाहिए ही चाहिए। तो इसलिए हमने सारे तड़के डाल दिए हैं और एक बड़ा प्याज बारीक कट करके देखिए इसको हमने डाल दिया है। जब ये ब्राउन हो जाए ना तब इसके बाद हम मसाले ऐड करेंगे। तो देखिए अभी हमारा ये हल्का पिंक हो चुका है और इसे एक से दो मिनट पकने में प्याज को समय लगता है। और ये देखिए हमने इसमें ग्रेट करके एक बड़ा चम्मच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके रखा था। आप चाहे पीस सकते हैं लेकिन हमने इसे ग्रेट ग्रेट किया है। अब इसके बाद देखिए इसमें हम मसालों को ऐड करेंगे फ्रेंड्स। तो ये हम एक बड़ा चम्मच जो है गरम मसाला डाल देंगे और इसमें जो है हल्दी पाउडर वन चौथाई चम्मच डालेंगे और इसमें हम डालेंगे जो हमने पालक और का पेस्ट बनाया था ना उसको डाल देंगे। देखिए जब ये पालक पनीर हम बनाते हैं ना तो इसका कलर एकदम बिल्कुल ग्रीन रहता है, इसका कलर चेंज नहीं होता है, तो देखने में अच्छा लगता है। जब फ्रेंड्स आप हमारे तरीके से बनाएंगे ना तो एक बार अगर बनाएंगे तो आप सोचेंगे इतना इजी तरीके से पालक पनीर बनता है, इतना टेस्टी, तो आप हम बार बार इसी तरीके से बनाना चाहेंगे। तो देखिए इसे हम कवर करके दो मिनट मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरीके से पकाएंगे कि इसके मसाले वगैरह जो है ना कुक हो जाए। तो देखिए हमारा ये दो मिनट हो चुका है और देखिए हमारा मस, ये मसाला और पालक सब पक करके एकदम देखिए कितनी अच्छी तरीके से भून चुका है और इसका कलर देखिए नहीं गया है। जब हम उबाल देते हैं ना तो इसका कलर भी चला जाता है और उसके अंदर के जो विटामिन्स होते हैं वो भी निकल ही जाते हैं। तो इसे आप उबालिए नहीं, आप कच्चे पालक का इस तरीके से अगर आपने पालक पनीर बनाया ना बहुत ही टेस्टी बनेगा। देखिए इसे हम कवर कर लेते हैं, थोड़ा सा और ए, एक मिनट भुनेंगे। देखिए हमारा एक मिनट हो चुका है और ये हमारा देखिए अच्छी तरीके से भुन चुका है। तेल और पालक मसाला सभी अलग हो चुके हैं। तो अब इसमें हम जो है देखिए आप अपने अकॉर्डिंग इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालना चाहिए, तो हम थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे जिससे कि ये ग्रेवी ज़्यादा ना पतली नहीं होनी चाहिए, थिक होनी चाहिए, जिससे कि पालक और ये ग्रेवी दोनों एक दूसरे में चिपके रहें। तो स्वादानुसार हम इसमें नमक को ऐड करेंगे और नमक डालने के बाद इसमें हम पनीर को ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें अब हम पनीर को ऐड करेंगे। देखिए पनीर आप चाहें तो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन अगर बिना फ्राई के आप डालेंगे ना तो उसका टेस्ट अलग आता है और फ्राई करके डालेंगे तो उसका टेस्ट अलग आता है। तो आपको जो पसंद हो आप उस तरीके से कीजिए। हम बिना फ्राई के बनाते हैं, हमको बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमने बिना फ्राई किए ही हमने पनीर को इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको हम मिक्स कर देंगे और ये एक से दो मिनट तकरीबन हमें पकाना है। अरे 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 रुकिए फ्रेंड्स, आपसे एक तो रिक्वेस्ट करना भूल ही गए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आपके घरों में जो सामग्री होते हैं उससे फटाफट बनने वाले रेसिपी बताते हैं और स्वाद आपका रेस्टोरेंट और Dhaba Style ही जैसा रहता है। तो फटाफट आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी कैसी बनी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए एक से दो मिनट पकाइए, टोटल आपका समय इसमें केवल पाँच से छः मिनट लगता है और पाँच से छः मिनट में देखिए आपका पालक पनीर बन करके एकदम तैयार हो जाएगा इसे। तो फ्रेंड्स ये सर्व करने के लिए तैयार है और इसे आप गेस्ट को खिलाइए, आप किसी पार्टी में बनाइए, बहुत ही आसान तरीके से फटाफट पाँच मिनट में बनाएंगे। तो आप इसे सर्व कीजिए, इसे आप चपाती चावल किसी भी चीज़ के साथ इसे आप सर्व कीजिए, आप मज़े से खाइए। और जब भी आप सर्व करके आप इसे खाएंगे ना तो आपको लगेगा कि वाह, पाँच मिनट में इतनी अच्छी टेस्टी पन, पालक पनीर। तो फ्रेंड्स इसे जल्दी बनाइए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और सर्व करने के बाद अगर पा-, आपके पास बटर है नहीं है तो आप देसी घी को ले लीजिए, उस पर आप डालिए और खाइए। देखिए लोग कहेंगे वाह क्या बना है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अंत में आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, आपको बहुत सारे ऐसे रेसिपी मिलेंगे। तो फ्रेंड्स आपका साथ रहेगा तो और भी रेसिपी हम लाते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।